कार्तिक महात्म अध्याय तीन और चार। समस्त ऋषि मुनियों ने कहा, हे सूत जी, आप कृपा करके कार्तिक मास और तुलसी जी के महात्म का वर्णन कीजिए। तब सूत जी बोले, हे ऋषियों, जो प्रश्न आपने मुझसे किया है, यही प्रश्न राजा पृथु ने नारद मुनि से किया था और जो उत्तर नारद जी ने महाराज पृथु को दिया, वही आज मैं आपको सुनाता हूँ। सो तुम एकाग्रचित होकर सुनो। एक दिन राजा पृथु ने श्री नारद जी से पूछा, हे देवर्षि, भगवान को तुलसी इतनी प्यारी क्यों है? आप कृपा करके इसकी महात्म्य सुना दीजिए। राजा पृथु की बात सुनकर देवर्षि नारद बोले, एक समय देवराज इंद्र बहुत सारे देवताओं तथा अप्सराओं सहित देवों को देव श्री महादेव जी के दर्शनों को कैलाश पर्वत पर गए। वे जब कैलाश पर्वत पर पहुँचे तो उन्होंने भारी आकार तथा भयंकर नेत्रों वाले एक पुरुष को देखा। तब इंद्र ने उससे पूछा, तू कौन है और शिवजी कहाँ हैं? इंद्र के कई बार पूछने पर भी उसने कोई उत्तर नहीं दिया। तो इंद्र को बड़ा क्रोध आया। क्रोध करके इंद्र ने अपना वज्र उसके कंठ पर मार दिया, जिससे उसका कंठ नीला हो गया, परंतु साथ ही इंद्र का वज्र भी भस्म हो गया। तत्पश्चात उसकी आँखों में प्रचंड ज्वाला प्रगटी। उस समय ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो यह ज्वाला इंद्र सहित सारे संसार को जलाकर भस्मीभूत कर देगी। ऐसी स्थिति देखकर श्री बृहस्पति जी तथा इंद्र आदि सभी देवता नतमस्तक होकर भगवान शिव जी की स्तुति करते हुए कहने लगे, हे देवों के देव श्री महादेव, त्रिपुरासुर और अघासुर का विनाश करने वाले त्रिपुरारी अघहारी आपको बारंबार नमस्कार है। हे सुर नर मुनियों की रक्षा करने वाले आपको नतमस्तक प्रणाम है। श्री नारद जी ने कहा, हे राजा पृथु, इस प्रकार से देवताओं की स्तुति सुनकर श्री महादेव जी ने समस्त ब्रह्मांड को भस्म कर देने वाली अग्नि को शांत कर दिया और बोले, हे देवताओं, मैं तुम्हारी स्तुति सुनकर अत्यंत प्रसन्न हूँ, सो तुम वर मांगो। तब समस्त देव देवताओं सहित बृहस्पति जी ने क्षमादान मांगा और कहा, हे देव, जो सुरराज से अपराध हुआ है उसके लिए क्षमा प्रदान कीजिए। श्री बृहस्पति जी की स्तुति सुनकर पुनः देवाधिदेव श्री महादेव जी ने कहा, मैंने इंद्र का अपराध क्षमा किया और जीवन दान दिया। हे बृहस्पति जी, आज से तुम्हारा नाम भी अमर होगा। तब बृहस्पति जी बोले, हे भगवान, यदि आप हम सब प्रसन्न हैं तो सुरराज की रक्षा कीजिए और सारे ब्रह्मांड को भस्म करने वाली अग्नि जो आपके तेज से उत्पन्न हुई है उसको शीघ्र शांत कर दीजिए प्लीज। भगवान शंकर ने कहा, मेरे नेत्रों से निकला ज्वाला रूपी तेज अब वापस कैसे हो सकेगा? अतः अब हम इसे कहीं दूर फेंक देते हैं।
ऐसा कहकर भगवान भूतेश्वर ने उस अग्नि को समुद्र में फेंक दिया। तब वह अग्नि गंगा के संगम पर गंगा सागर में जा गिरी और बालक का रूप धारण करके रोने लगी। उसके रोने की आवाज़ से पृथ्वी कंपायमान हो गई, सप्तद्वीप बहरे हो गए। ऐसा आश्चर्य देखकर समुद्र की गोद में बालक को रोते देखकर ब्रह्मा जी आश्चर्य से पूछने लगे कि ये बालक किसका है? समुद्र ने इस बालक को बड़े आदर से उठाकर ब्रह्मा जी की गोद में दे दिया। कहा, यह मेरा पुत्र है जो गंगा से उत्पन्न हुआ है। अब आप इसका जातकर्म कराइए। उसी समय उस बालक ने ब्रह्मा जी की दाढ़ी पकड़कर बड़े ज़ोर से मरोड़ी, जिसके मरोड़ने से ब्रह्मा जी के नेत्रों में आँसू भर आए। तब किसी, किसी प्रकार से ब्रह्मा जी ने अपनी दाढ़ी छुड़ाई और कहा, इसने हमारी आँखों से जल निकाला है, इसलिए इसका नाम जलंधर होगा और यह शिवजी के अतिरिक्त संसार में किसी के हाथ से नहीं मरेगा। इसका कारण यह है कि यह शिवजी के अंश से उत्पन्न हुआ है। यह सुनते ही वह बालक युवा हो गया। तब ब्रह्मा जी ने शुक्राचार्य को बुलाकर उसका राज्य अभिषेक कराया और ब्रह्मा जी अंतर ध्यान हो गए। सिंधु राज ने कालनेमी की पुत्री वृंदा के साथ जलंधर का विवाह कर दिया। वृंदा बहुत सुंदर थी, सारे ब्रह्मांड में प्रथम सती और पवित्रा थी। परम सुंदर पत्नी पाकर जलंधर बहुत और आनंद से दिन व्यतीत करने लगा। जब जलंधर घर में आता तो वृंदा स्वयं अपने हाथों से पंखा झलती, पाद्म अर्घ तथा आचमन अर्पण करती। इस प्रकार से वह अपने पति को नारायण समझकर उसकी सेवा किया करती थी। नारद जी बोले, हे राजन, अब मैं पतिव्रता स्त्रियों के कुछ लक्षण बना बताता हूँ। पतिव्रता स्त्री अपने पति के दुख में दुखी, पति के सुख में सुखी रहती है। पति के परदेश जाने पर विरह वेदना का था दुख सहन करती है। पति के मर जाने पर पतिव्रता स्त्री पति के साथ सती हो जाती है। अपने पति के पाप पुण्य में आधे की भागीदार होती है, इसलिए स्त्री अर्धांगिनी कहलाती है। जो स्त्री अपने पति के साथ सती हो जाती है, वह साढ़े तीन करोड़ रोमों के अनुसार साढ़े तीन करोड़ वर्ष तक अपने पति के साथ स्वर्ग में वास करती है। जो स्त्री शमशान भूमि तक जितने कदम उठाकर जाती है, उसको एक एक कदम पर एक एक यज्ञ का पुण्य फल प्राप्त होता है। ऐसी स्त्री अपने माता, पिता, पति तीनों कुलों को पवित्र कर देती है। जिस प्रकार से सपेरा सर्प को बिल से बाहर निकाल लेता है, ठीक उसी प्रकार से पतिव्रता स्त्री सती नारी अपने पति को नरक से निकाल लेती है। इसलिए पतिव्रता स्त्री द्वारा पति के साथ सती हो जाने को परम धर्म माना गया है। जलंधर की कथा पर वापस आते हुए अब नारद जी ने आगे कहा, हे राजा पृथु, देवताओं के भय से भयभीत जो सब दैत्य पाताल लोक में भाग गए थे, वे जलंधर का अभय पाकर पुनः पृथ्वी पर आकर निर्भय घूमने लगे।
उसी समय जलंधर ने राहु के कटे हुए सिर को देखा। उसने शुक्राचार्य जी से इसका रहस्य पूछा। तब शुक्राचार्य जी ने समुद्र मंथन के समय देवताओं द्वारा अमृत को छले जाने का समस्त वृतांत कह सुनाया। इस प्रकार से अपने पिता का मंथन और देवताओं द्वारा दैत्यों का अपमान सुनकर जलंधर को तो बड़ा क्रोध आया। क्रोध में भरे हुए जलंधर ने घस्मर नामक दूत को बुलवाया, देवताओं के पास भेजा। घस्मर ने देवराज इंद्र घस्मर ने देवराज इंद्र की सभा में जाकर अभिमानवश न मस्तक झुकाया और न नमस्कार किया, बल्कि गरज कर कहा, दैत्यराज जलंधर ने जो कुछ कहला भेजा है, वह सब कान खोलकर सुन लो। उन्होंने कहा है कि मेरे पिता समुद्र का मंथन करके जो चौदह रत्न तुमने लिए हैं, उन पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। भला इसी में है कि वे रत्न तुम हमको वापस लौटा दो। दूत के यह अभिमानपूर्ण शब्द सुनकर इंद्र भयभीत हो गया। विस्मय के साथ बोला, समुद्र सदैव हमारे शत्रु दैत्यों की रक्षा करता है, इसलिए उसको हमने मत कर जो रत्न लिए हैं, उन पर दैत्यों का कोई अधिकार नहीं है। दूत ने देवराज के ऐसे वचन सुनकर वापस लौटकर जलंधर को उत्तर सुना दिया। इसको सुनकर जलंधर को बहुत क्रोध आया। देवताओं को जीतने का उपाय सोचने लगा। उसने सभी दिशाओं में दूत भेजे और पाताल में संदेश देकर समस्त दैत्यों को बुलाया और शुंभ निशुंभ को दैत्य दल का सेनापति बना दिया। उन्होंने दैत्य दल सहित नंदनवन में जाकर इंद्र की अमरावती पुरी को चारों ओर से घेर लिया। तब देवराज इंद्र की आज्ञा से देवता भी युद्ध के लिए तैयार होकर मैदान में डट गए। अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्रों से दैत्यों और देवताओं में युद्ध आरंभ हो गया। दोनों पक्ष एक दूसरे को मार मार कर गिराने लगे। सब और रक्त की धारा बहने लगी। मरकर गिरे हुए हाथियों घोड़ों से पृथ्वी भर गई। जो दैत्य समर भूमि में मर जाते थे, उन्हें शुक्राचार्य अपनी संजीवनी विद्या से जीवित करने लगे। उधर देवगुरु बृहस्पति द्रोणाचल पर्वत की दिव्य जड़ी बूटियों का प्रयोग करके देवताओं को दोबारा जीवित करने लगे। जब देवगुरु बृहस्पति द्वारा जड़ी बूटियों के प्रयोग से देवताओं को जीवित करने का समाचार जलंधर ने सुना, उसने समस्त बलशाली दैत्यों को एकत्रित करके आज्ञा दी, द्रोणाचल पर्वत उठाकर समुद्र में फेंक दो। जलंधर की आज्ञा पाते ही दैत्यों ने द्रोणाचल पर्वत उठाकर समुद्र में फेंक दिया और फिर घोर युद्ध आरंभ हो दिया। दोबारा प्रारंभ हुए युद्ध में बहुत से देवता मारे गए। बृहस्पति जी एक बार फिर संजीवनी बूटी लेने द्रोणाचल पर्वत पर चले गए। पर्वत ना पाकर देवताओं को का सहार होते देखकर देवगुरु तो घबरा गए। व्याकुल होकर बृहस्पति जी ने देवताओं से कहा, शीघ्र ही यहाँ से भागो, क्योंकि ये दैत्य जलंधर के अंश से उत्पन्न हुए हैं, इसलिए तुम्हारे मारने से नहीं मरेंगे।
देवगुरु बृहस्पति जी की यह बात सुनकर देवता घबरा गए, भयभीत होकर भागने लगे। जब समस्त देवता दसों दिशाओं में भागकर छिपने लगे, तब जलंधर ने जीत के नगाड़े बजवाते हुए अमरावती नगरी में प्रवेश किया। देवताओं के भाग जाने पर इंद्र की राजधानी अमरावती पुरी शुंभ और निशुंभ के अधिकार में सौंपकर जलंधर देवताओं का पीछा करने के लिए सुमेरु पर्वत पर चल दिया। इंद्र आदि सब देवता दैत्य राज जलंधर को अपनी ओर आता देखकर भगवान विष्णु की स्तुति करने लगे और नतमस्तक होकर विनीत भाव से बोले, हे मच्छ कच्छ आदि अनेक रूपों धारण करने वाले, अपने भक्तों के दुखों को मिटाने वाले, हे सारी सृष्टि का पालन सहार करने वाले, शंख चक्र गदा पदम को धारण करने वाले प्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है नमस्कार है। हे लक्ष्मी रमणा, हे दैत्यों का नाश करने वाले, हे पीताम्बरधारी, हे शरणागत के रक्षक, आपको नतमस्तक नमस्कार है। जलंधर नामक दैत्य से पीड़ित हम देवताओं के समस्त संतापों को हरने वाले तथा चंद्र सूर्य दो नेत्रों वाले आपको नमस्कार है। जो कोई भगवान की इस संकट नाशक स्तुति को पढ़ता है, उसके समस्त संकट भगवान स्वयं दूर करते हैं। सो हे राजा पृथु, भगवान देवताओं की स्तुति सुनकर और उनके महान दुखों को देखकर शीघ्रता से उठकर गरुड़ पर सवार होकर जाने लगे। तब श्री महालक्ष्मी जी ने पूछा, हे प्रभु, आप कहाँ जा रहे हैं? तब भगवान विष्णु ने उत्तर दिया, तुम्हारे भाई जलंधर के भय से भयभीत और पीड़ित देवताओं की सहायता करने जा रहा हूँ। प्रभु की यह बात सुनकर लक्ष्मी जी बोली, भगवान, मैं आपकी परम प्रिय हूँ, फिर आप मेरे भाई को क्यों मारेंगे? भगवान ने कहा, शंकर जी से उत्पन्न और ब्रह्मा जी के वचन के कारण हम जलंधर को कदापि नहीं मारेंगे। लक्ष्मी जी को यूँ समझाकर शंख चक्र खड़ग लेकर भगवान विष्णु जलंधर से युद्ध करने हेतु युद्ध भूमि में पहुँचे। उस समय बहुत से दैत्य गरुड़ के पंखों के वेग से ही मारे गए। पवन से पीड़ित दैत्यों को देखकर जलंधर को अत्यंत क्रोध आया। वह स्वयं भगवान विष्णु के सम्मुख युद्ध करने को आ गया। उस समय जलंधर और भगवान विष्णु में घोर युद्ध हुआ। उस समय बाणों से आकाश ढक गया। भगवान विष्णु ने जलंधर के रथ का चक्का और छत्र और बाण सब काट डाले। रथ के सब घोड़ों को मार दिया। यह देखकर जलंधर ने गरुड़ के मस्तक पर गदा से वार किया, जिससे गरुड़ देव मूर्छित हो गए। तब भगवान विष्णु ने तलवार से जलंधर की गदा को काट दिया। जलंधर और भगवान के बीच कई वर्षों तक मल्ल युद्ध होता रहा। भगवान विष्णु के इस घनघोर युद्ध से सारा ब्रह्मांड भयभीत होकर कंपायमान होने लगा। भगवान विष्णु ने कहा, हे दैत्यराज, तुम्हारा और हमारा युद्ध करना ठीक नहीं, क्योंकि तुम लक्ष्मी जी के भाई हो।
तब उसने यह वरदान मांगा, आप प्रसन्न हैं तो मैं आपसे यह वरदान माँगता हूँ कि आप लक्ष्मी और गरुड़ सहित मेरे यहाँ पर निवास करें। यह सुनकर भगवान विष्णु लक्ष्मी जी और गरुड़ के सहित उसके यहाँ रहने का वचन देकर चले गए। तब समस्त देवी देवताओं के स्थान पर दैत्यों की नियुक्ति करके जलंधर अपनी राजधानी में निवास करने लगा। देवताओं, गंधर्वों, किन्नरों आदि पर जितने भी रत्न थे छीन कर उसने अपने अधिकार में कर लिए। निशुंभ को शासन करने के लिए पाताल में भेज दिया। वहाँ पहुंचकर निशुंभ ने शेष आदि नागों को वश में कर लिया। इस प्रकार से जलंधर देव, यक्ष, किन्नर, गंधर्व, मनुष्य सबको अपनी प्रजा बनाकर पुत्र के समान धर्म की नीति से उनका पालन करते हुए त्रिलोकी पर शासन करने लगा। यह कथा सुनाकर नारद जी ने कहा, हे राजा पृथु, एक समय भगवान का दर्शन करने तथा जलंधर का वैभव देखने के लिए हम भी उसकी राजधानी में गए थे।